सैंतालीस साल बाद मुख्यमंत्री मनोहर लाल को दिल्ली यूनिवर्सिटी से मिली डिग्री। इस दौरान उन्हें विश्वविद्यालय की तरफ से बी ए की डिग्री सौंपी गई। कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे थे मुख्यमंत्री। बातचीत से समाधान निकालने की कोशिश में जुटी सरकार। सी एम ने नौ मार्च को दिया सरपंचों को मिलने का वक्त। रास्ते बंद करने से जनता को हो रही परेशानी। सरपंचों को लेकर जे पी दलाल ने कहा, सरपंचों के साथ मिलकर समस्या का समाधान करेंगे। उन्होंने कहा कि नए चुने हुए सरपंचों को कानून पता नहीं होते। जे पी दलाल ने कहा कि ई टेंडरिंग में पावर सरपंचों की होती है। सरपंचों पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि ई टेंडरिंग को तुरंत वापस लेना चाहिए, साथ ही पंचायतों को पूरा अधिकार मिलना चाहिए। चंडीगढ़ में ओ पी एस के लिए गठित कमेटी के साथ पेंशन बहाली संघर्ष समिति की बैठक हुई, जिसमें ओ पी एस समेत कई मुद्दों को लेकर चर्चा हुई। गुरुग्राम की मियांवाली कॉलोनी में गृहमंत्री अनिल विज ने जिला महामंत्री आशा गोयल के मियांवाली कॉलोनी स्थित निवास पर हरियाणा के गृहमंत्री अनिल विज पहुंचे, जहां उन्होंने सभी अपने कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा ने बल्लभगढ़ के सेक्टर तेईस में बनाए जाने वाले नए कॉलेज की जमीन का निरीक्षण किया। इस दौरान मूलचंद शर्मा ने प्रदेश के मुख्यमंत्री का आभार भी प्रकट किया। सांसद कार्तिकेय शर्मा ने पंचकुला के गवर्नमेंट पी जी कॉलेज के वार्षिक स्पोर्ट्स मीट में शिरकत की। इस दौरान कार्यक्रम में पहुंचने पर कॉलेज प्रशासन ने उनका भव्य स्वागत किया। कार्तिकेय शर्मा ने कार्यक्रम के दौरान अलग अलग खेलों में बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले युवा खिलाड़ियों को सम्मानित भी किया। इसके साथ ही कार्यक्रम को संबोधित करते हुए युवाओं का हौसला भी बढ़ाया। कुरुक्षेत्र डिपो को पंद्रह नई बसों की सौगात मिली है, जिसे विधायक सुभाष सुधा ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। विधायक सुधा ने कहा कि मुख्यमंत्री और परिवहन मंत्री की सोच है कि यात्री समय पर अपने सुरक्षित टारगेट पर पहुंचे। सरपंचों के समर्थन और गैस के बढ़ते दामों के विरोध में कांग्रेस नेताओं ने सिरसा के बरनाला रोड से विरोध प्रदर्शन करते हुए लघु सचिवालय तक मार्च किया। नगर परिषद कार्यालय में चेयरपर्सन डॉक्टर अनुराधा सैनी और कार्यकारी अधिकारी सुशील कुमार के बीच विवाद हुआ। दोनों के बीच काफी देर तक बहस हुई, जमकर हंगामा हुआ। हिसार एयरपोर्ट से तलवंडी राणा के लिए स्थायी सड़क को लेकर धरना जारी है। फरीदाबाद के पूर्व सांसद अवतार सिंह भडाना प्रदर्शनकारियों से मिलने पहुंचे। प्रशासन, सरपंच, जिला पार्षद, व्यापारी नेता मामले को सुलझाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन छात्र अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। अंबाला में ककड़ माजरा गांव के नजदीक एक ट्रक ने बस को पीछे से टक्कर मार दी, जिसमें छह लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। सोनीपत में महमूदपुर के गांव दुबेटा में एक युवक की पीट पीट कर हत्या कर दी गई, जिससे पूरे इलाके में सनसनी है।
कुरुक्षेत्र के शाहपुर कस्बे के एक मोहल्ले में पति पत्नी ने आत्महत्या कर ली। जानकारी के मुताबिक फाइनेंसर दोनों को काफी समय से परेशान कर रहा था। इसके चलते पति रवि प्रकाश और उनकी पत्नी गीता ने खौफनाक कदम उठाया। हांसी की जगदीश कॉलोनी में अज्ञात कारणों के चलते एक महिला ने अपने आप को आग लगाकर आत्महत्या का प्रयास किया। आसपास के लोगों ने आग में झुलसी महिला को कंबल डालकर आग बुझाई। फरीदाबाद में एक कार डंपर से जा टकराई, जिससे सड़क हादसे में छह युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। हरियाणा के पानीपत जिले के समालखा कस्बे में गांव झट्टीपुर के पास एक सड़क हादसा हुआ, जहां श्रद्धालुओं से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली को एक अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी। सोनीपत के गांव बड़ौली में बुजुर्ग की चाकू से गोदकर हत्या कर दी गई। पूरे इलाके में सनसनी मच गई। सोनीपत में India news Haryana की खबर का असर हुआ है, जहां सैनिटरी नैपकिन की घटिया क्वालिटी के मामले में प्रशासन ने एक्शन लिया। प्रशासन ने नैपकिन के सैंपल टेस्टिंग को लेकर पत्र लिखा। सोनीपत के एन एच चवालीस पर पुलिस कमिश्नर सतीश बालन के निर्देश पर पुलिस ने लोगों को ट्रैफिक नियमों की जानकारी दी। नियमों का पालन करने वालों को फूल देकर सम्मानित किया। पिछले दिनों अडानी ग्रुप के शेयर में इजाफा देखने को मिला है, जिससे अडानी ग्रुप के निवेशकों को एक लाख करोड़ से ज्यादा का फायदा हुआ। बॉलीवुड एक्ट्रेस सुष्मिता सेन ने फैंस को शॉक में डाल दिया है। एक्ट्रेस ने कहा कि हाल ही में जो उन्होंने पोस्ट शेयर की उसमें बताया कि दो दिन पहले उन्हें हार्ट अटैक आया था।